बस करो यार, बस चलाकर मार डालोगे क्या? जितनी बसें राजनीति में चल रही हैं उतनी सड़कों पर भी नहीं चल रही हैं। एक तरफ बसों को खड़ा कर दिया गया, बताते हैं कि बसें खाली थी, तो रोक क्यों दिया गया? बसों के अंदर ऑटो और दोपहिया वाहन तो नहीं थे। वीडियो में हमने देखा है बसें बिल्कुल खाली थी। बताते हैं बसें मुफ्त में श्रमिकों को उनके घर छोड़ना चाहती थी। अरे विश्वास भी कोई चीज़ है, महाराज को विश्वास कर लेना था, लेकिन नहीं, वे तो विश्वास करने के लिए तैयार ही नहीं थे। सोचा चलो इस अविश्वास का कारण ढूंढा जाए। वैसे महाराज जितनी बसें अपनी रियासत में चलवा रहे हैं उतनी बसें किसी भी रियासत में नहीं चल रही हैं। बसें तो महाराज के लिए छोटी चीज़ हैं, वे तो बड़ी-बड़ी चीज़ों को भी बड़ी संख्या में चलवा रहे हैं। आप समझ रहे होंगे मैं ट्रेन की ही बात कर रहा हूँ। काफ़ी ढूंढने पर पता चला कि एक बार पड़ोस की रियासत से बच्चों को लाने के लिए बसों का इंतजाम कर लिया था, लेकिन महाराज धोखा खा गए। महाराज से पड़ोसी रियासत के राजा ने तो पैसे मांग लिए। चलो बच्चों के लिए ना सही, पड़ोसी के नाते तो ऐसा नहीं करना चाहिए था ना। तब हमें बात समझ में आ गई, महाराज क्यों छाछ को ठंडा करके पी रहे हैं। लोग कह रहे थे महाराज को बस नहीं रोकना चाहिए था, लेकिन लोगों को कौन समझाए, ये सिर्फ उन्हीं के बस की बात है, किसको खड़ी करें और किसको चलने दें। लोगों की बात पर महाराज चुप थे। जब लोग ज़्यादा ही बोलने लगे तब महाराज ने राज खोल दिया कि ये तो मुफ्त मुफ्त बोलकर बाद में पैसा मांगने वाले लोगों में से हैं। महाराज की बात गलत नहीं है, क्योंकि पड़ोसी रियासत के राजा ने तो अपने लोगों से ही पैसे ले लिए होंगे। आखिर इतनी बसें क्या फोकट में दे दिए? लोग कहते हैं पैसा तो जरूर लिया होगा, इसमें सच्चाई भी हो सकती है। अगर उनकी माता और भाई उनके साथ होते तो बात अलग थी। अब जितनी मुंह उतनी बातें, लेकिन महाराज से पार पाना आसान बात नहीं है, ये तो साफ समझ में आ रहा है। Bureau report, DNX TV, Raipur.